हेलो एब्रीवन वेलकम टू एनोदर एपीशोट बाइदा कार मॉल मैं आज स्फिर से लेके आ गया हूं आपके लिए एक और नई कार होंड़ाई की आईटेन ग्रांड जो की दो हजार चौदा मॉडल है 55,000 चली हुई है फर्स्ट ओनर कार है जिसका बजट बहुत ही कम है और मैं आपको इसका बजट बताऊंगा वीडियो के विलकुल लाश्ट में तब तक बने रही हमारे व्लॉग में करते हैं गाड़ी का पहले एक वाकराउंड फिर करेंगे गाड तो फ्रेंड्स में अभी आपको गाड़ी के फ्रंट दिखाना चाहूंगा आप देख सकते हैं गाड़ी पे किसी भी तरह का कोई भी डेंट मार्क मी होगा कोई भी निसान नहीं होगा गाड़ी के बंपर पे कोई स्क्रेच नहीं होगा गाड़ी पूरी नीट एंड क्लीन ह बात करूँ तो इसमें आपको हेलोजन हेड लैम मिलते हैं और काफी क्लीन कंडीशन में मिलने वाले हैं गाड़ी के अगर बॉनट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं कोई भी स्क्रेश नहीं होगा गाड़ी पूरी एकदम से औरिजिनल होने वाली है तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको दिखा देता हूँ गाड़ी साइड की कंडीशन आप देख सकते हैं कोई भी स्क्रेश नहीं होगा कोई भी डेंडमार्क नहीं होगा अगर मैं टायर की कंडीशन की बात करूँ तो इसमें 4 टायर आपको न्यू मिलने वाले हैं और इसमें 14 इंचिस के आपको टायर मिलते हैं अगर मैं आपको ORBM की बात करूँ तो आप आपको एडजस्टेवल मिलते हैं और टन इंडिकटर भी आपको ORBM पर ही बिल जाता है आपको इसमें keyless entry मिलती है अगर मैं पूरी body line की बात करूँ तो आप देख सकते हैं गाड़ी के उपर किसी भी तरह का दाग धबा कोई निशान नहीं होगा गाड़ी पूरी original होने वाली है अब हम चलेंगे गाड़ी के back side में और दिखाएंगे गाड़ी का boot space and back से condition गाड़ी के back side में भी आपको किसी भी तरह का कोई scratch नहीं मिलेगा कोई dent mark नहीं होगा गाड़ी की back से भी काफी clean condition आपको मिलने वाली है अगर मैं light की condition की बात करूँ तो आप देख सकते हैं light पे भी कोई scratch नहीं होने वाला बूट space की बात करता हूँ योगि इसमें काफी अच्छा बूट space आपको देखने को मिलता है एक हैस्पेट कार के अदर आपको 260 लीटर का बूट space मिलने वाला है जहां आप अपना सामान अच्छे से रख सकते हैं आप देख सकते हैं बूट space भी काफी clean condition में है अगर मैं कार के fuel tank capacity की बात करूँ तो इसमें 43 लीटर की आपके fuel tank capacity मिलती है और कमपनी जो माइलेज क्लेम करती है वो 18 लीटर प्रती किलो मीटर का करती है तो अभी हमें कार के अंदर आप देख सकते हैं गाड़ी के अगर interior की बात करूँ तो गाड़ी का इंटेर काफी clear होने वाला है और dual tone में आपको मिलने वाला है गाड़ी के dashboard की बात को तो आप देख सकते हैं किसी भी तरह का कोई भी scratch नहीं मिलने वाला है काफी clean condition में है और गाड़ी के अगर मैं mr. cake condition की बात करूं आप देख सकते हैं काफी clean condition में आप टिली सिद देखनी को मिलने वाली है अगर मैं च्रें कि स्कार के Istuba की बात करूं तो आप देख सकते हैं इसमें company fitted आपको स्शिरीयो मिलता है जो की आप मैनॉली इसको you तो डूज कर सकते हैं सारी controls एदार आपको मिल जाते हैं AC के controls आपको मिल जाते हैं नीचे थोड़ा सा space मिलता है और ऑको OX का port मिल जाता है and USB का भी एक point मिल जाता है 12 check चाआजर मिल जाता है और बीच में आपको दो cup holder भी मिलते हैं अगर मैं गारी के speedometer की आप देख सकते हैं जो गाड़ी रन हुई है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ गाड़ी जम चली हुई है केबल 55,000 km चली हुई है योकि आपको क्लियर देख रहा है और गाड़ी आपको पुस बटन लिलने वाली है आप देख सकते हैं अभी मैं गाड़ी के बैक सीट पर अब भी आपको back side में मिलता है, आप operate कर सकते हैं और आपको बारे बोल्ट का चार्जर भी मिलता है, तहांसे आप अपना फोन वगेरा चार्ज कर सकते हैं तो friends, अभी हम ने देखी गाड़ी की अंदर से और वहार से सारी conditions, तो अभी हम बात करते हैं गाड़ी के प्राइस के बारे में ये गाड़ी हो सकती है, मात 3,25,000 रुपे में, आप कार मॉल आईए, बिजिट कीजिए, और गाड़ी की टेश डैब लीजिए, अगर आपको मेर वीडियो पसंद आती है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चोटा सा वेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो के नॉटिफिकेशन्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें, मैं हर वीक आपके लिए लाता रहता हूँ, डिफरेंट डिफरेंट कार्स के रिव्यूज, और आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, कि आप हमारे कार मॉल से अगर गाड़ी परसेस करते हैं, तो आपको आपको एक बाता बाता हूँ